हरोली उपमंडल के लुठडे गाउ निवासी एक परिवार की कहानी हर किसी का दिल पसीच देने वाली है करीब दो साल पहले लंबी बिमारी के बाद संजीव कुमार का ब्रेन काम करना बंद कर गया था जिसके बाद से लेकर आज दिन तक संजीव कुमार कोमा की हालत में है पती के इलाज के लिए पत्नी ने बचाई हुई तमाम धनराशी खत्म कर दी वहीं संजीव के भाईयों ने भी यथा संभव अपने भाई के परिवार की मदद की चाहे वह परिवार के पालन पोशन की बात हो या फिर संजीव की दबाओं के खर्चे की लेकिन अब उनके भी हाथ खड़े हो गए हैं ऐसी परिस्थिती में अब मौनिका ने अपने पती के इलाज के लिए जमेन जायजात को बेचने का फैसला लिया तो इन परिस्थितियों में भी कानून आड़े आ गया और अब उसने पती के नाम वाली जमेन बेचने के लिए कोट का दर्वाजा खट-गटाया है ऐसा नहीं है कि इस परिवार ने सरकार से मदद नहीं मांगी सरकार को परिवार ने लाको रुपे के बिल भेजी है लेकिन अभी तक इस परिवार को मात्र 15,000 रुपे की आर्थिक मदद ही सरकार की तरफ से मिली है वहीं लंबी जदो जहद के बाद संजीव को इस महा से ही दो हजार उपे की पैंशन भी शुरू हो गई है लेकिन संजीव के इलाज पर हर महा हजारों का खर्चा होने और परिवार के पालिन पोशन करने के लिए दो हजार उपे कहां तक मददकार साबित होंगे अब ठकहार कर संजीव की पतनी मौनिका ने डीजी आफिस उना में पहुँचकर डीजी राघव शर्मा के आगे भी फरियाद लगाई है और डीजी उना ने मौनिका को हर संभव मदद का आश्वासन दिया है मौनिका ने अपना दुखणा सुनाते हुए बताया कि किस तरह से उनके परिवार पर दुखों का पहार टूटा है और सरकार की तरफ से मदद के नाम पर सिरफ 15,000 रुपे ही उन्हें मिले है तियान दो साल से वो कॉमा में है, इनका ब्रेंड एमिज हो चुगा है पहले तो बोड डिप्रेशन में चले गए थे, तो बहुत अलाज कराया क्योंकि बुमारी को लेकर इक खुद ही बोलते रहते थे कि मेरे को कोई बुमारी लग गई है कुछ हो गया है, मेरी बुमारी का कोई अलाज नहीं है फिर धीरे धीरे बहुत अलाज कराता है, पैसा भी बहुत लगा दिया हमने पीजी आई, डीमसी कोई होस्पिटल हमने छोड़ा नहीं है कि जहां इनका अलाज नहीं कराया फिर भी ठीक नहीं होए, इनका दुमारी देमेज हो चुका है तो अभी खर्च करना बहुत मुश्कल हो रहा है क्योंकि इन पर तो खर्च आप देख सकते हैं क्योंकि गल्म जो पैप है वो भी चेंज करनी पड़ती है वो भी तो पैपे लेनी पड़ती है तो वो भी चोवी सोच की आती है पंद्रह दिनों बाद पैपना की चेंज करनी गाड़ी का इंदुलेसर्च ड्राइबर बगारा खर्च तो यह भी बहुत है बच्चे हैं घर का खर्च कैसे करना है जे तो हमारी फैमिली अच्छी थी जो अभी सपोर्ट कर रही है पर एस ते हम गुजारा करना बहुत मुश्कल है निसकार की तरफ से अभी तक तो कोई मद्द ने मिली इस में ने दो हजार पैंचिन लगी है इनको तो उससे भी क्या बनता है आप सोल सकते गुजारा हो तो बहुत मुश्कल है जो रिष्टेदार है सभी हाज हेट जड़ सभी हेल्प कर रहे हैं पर अभी तो उनका भी हाथ कड़े हो गया क्योंकि इतने साल हो गए जो इनके नम पर जमीन थी तो मैं बेच कर इनका इलाज करना चाहती थी पर उसका भी कोई आल नहीं हो कचेरीों में चक्कर लगा लगा हो कर मैं भी था की क्योंकि उनकी पावर टोन ही नहीं मिली था कर रहे हैं बास यही चाहती हो कि मैं जमीन बेच कर इनका इलाज करना चाहती हुए अपने पच्चों को देखें, जमीन मेरी बिक जाए। महें संजीव के भाई सिद्धुराम का क्याँन है, कि मदद करते हैं। लेकिन अब आगे आगे मदद करना उनके लिए भी मुश्किल होता जा रहा है। सिध्धुराम ने सरकार से संजीव के परिवार की मदद की गुखार लगाई है और इस अभी हम भी से इनकी मदद करते करते ठख ले क्योंकि जतना मेरे में मैं दम था मैंने यह विद्धा पूरा अपना लगा घ्जी जमीन Sajmheen का नाम इसन्जी कुमार का है रिस्ट्रीमे, आब वह जमीन स्की मिस्सी गेश इनिд शिकती है। क्योंकि उसका प Kabul Chair न मिल रही है। प slopes टो घृआ करने कि लेने के लिए तसीलदार जी के पास काफी चखर काटे। उसके बाद तसीलदार जी ने मना कर दिया कि मेरे को जे पावर नहीं है। फिर हमने अभी कोट में केस किया हुआ। कोट का केस अभी चल रहा है तक वो भी पॉवर्ट नहीं मिली। तो इनके लिए खर्च करना बहुत मुश्कल है। जबकि इनके लिए बच्चे भी शोटे ह रहांकुमार जी के पास तो उन्होंने हमारे को पंदर जार्पिया चेक दिया। उसके बाद हमने ठेड़ लाग के बिल दे रहे हैं इस सत्ती जी के पास। अभी उसका कोई हमारे को अभी तक नहीं आए और लगवाग उसको साल डेड़ साल होगा जी बिल दे हुए उसके पेंशन इनको साहरा से दो जार्पिकी लगी है। साहर से हम सरकार के साथ है जो सरकार हम इनके गर की स्थितिती को देखते हुए इनको मदद ज्याद मदद मिलने चाहिए लाइफटेंस टीवी के लिए उना से अमिच शर्मा के रिपोर्ट जी कॉल करे 9418035372 पर और इमेल से भेजे अपना बायो डाटा hr-goilmotor.com पर